नमस्ते दोस्तों, जोहार। मैं Abhishek Chakraborty आप सभी का फिर से अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे क्लास 12 का psychology का Model Paper, जो कि अभी तक जो है ऑफिशियली जारी तो नहीं किया गया, फिर भी मैं अपने स्तर से जो है कुछ कुछ गैस पेपर और कुछ बुक्स से जो है क्वेश्चंस कलेक्ट किया हूं ताकि आप लोग को हेल्प मिल सके। अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं psychology का पूरा सेट लेके आऊँ तो आप लोग नीचे कमेंट करके बताइएगा, और आप लोग किस किस सब्जेक्ट का मॉडल सेट पेपर और क्वेश्चंस का प्रैक्टिस करना चाहते हैं नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों बिना किसी तरीके वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों मैं आप सबके जानकारी के लिए बता दूं कि ये जो मनोविज्ञान का आप लोग का पेपर है ये आप लोग का कुल 35 क्वेश्चंस रहेंगे, जिसमें से हर एक क्वेश्चन के लिए आपको एक अंक दिए जाएंगे और हर एक क्वेश्चन में आपको जो है चार विकल्प दिया जाएगा। हम लोग फर्स्ट टर्म में जो आपका 40 Objective Questions पूछे जा रहे हैं उसका प्रैक्टिस कर रहे हैं। इसके बाद आप लोग को सब्जेक्टिव का भी प्रैक्टिस करवाया जाएगा, ठीक है। और गलत उत्तर के लिए कोई भी अंक नहीं काटा जाएगा, तो आप लोग को मालूम हो नहीं हो आप लोग आंसर्स छोड़ के नहीं आना है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हम लोग पहला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं क्या पूछा गया, बुद्धि के पास मॉडल को प्रस्तावित किया है। तो बुद्धि के पास जो है मॉडल, ये एक मॉडल है, पास में एक मॉडल है, कौन प्रस्तावित किया है दोस्तों? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन 4, ठीक है। यहाँ पे जितने भी ऑप्शंस दिए हैं इन तीनों ने मिलकर ही जो है बुद्धि के पास मॉडल को प्रस्तावित किया है। आप लोग नोट करते चलिएगा। क्वेश्चन नंबर 2 पे देख सकते हो दोस्तों, प्रयोगात्मक मनोवैज्ञानिक के जनक कौन है? तो प्रयोगात्मक मनोवैज्ञानिक के जनक जो है उन्हें क्या कहते हैं हम लोग? वुंट के नाम से जानते हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों, क्या पूछा गया है क्वेश्चन नंबर 3 पे देख सकते हैं, स्टर्नबर्ग के बुद्धि सिद्धांत का नाम क्या है, ठीक है। तो स्टर्नबर्ग के जो बुद्धि सिद्धांत का नाम है दोस्तों, आप सभी जो psychology पढ़े होंगे उन्हें मालूम होगा कि इसका नाम क्या है। क्वेश्चन नंबर 3 का आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन 1, इसे हम कहते हैं कारक सिद्धांत, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते दोस्तों, क्या कहा गया यहाँ पे देख सकते हैं, अभिक्षमता किस प्रकार की प्रक्रिया है? तो अभिक्षमता किस प्रकार की प्रक्रिया है दोस्तों? अभिक्षमता जो है अर्जित प्रक्रिया है, ठीक है, याद रखना है। क्वेश्चन नंबर हम लोग 5 पे चलते हैं, स्पीयरमैन ने बुद्धि के कितने तत्वों की चर्चा की है? तो स्पीयरमैन ने जो है बुद्धि के 2 तत्वों की चर्चा की है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते दोस्तों, क्या पूछा गया यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 6 में कि बुद्धि लब्धि का प्रतिपादन, ठीक है, यानी इंटेलिजेंट क्वेश्चन जो है इसका प्रतिपादन किसने किया था। ये क्वेश्चन आपका एग्जाम में डेफिनेटली आपको देखने को मिलेगा दोस्तों। तो इस चैप्टर से रिलेटेड मैं आप लोगों के लिए जो है एमसीक्यू भी लाऊंगा और कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स है उसे भी मैं बता दूंगा ताकि आपके एग्जाम में क्वेश्चन ना छूटे। तो मैं इसको जानकारी के लिए आपको बता दूं, इनका जो है ऑप्शन 2 जो होगा यहाँ पे करेक्ट होगा। स्टर्न जो है बुद्धि लब्धि का प्रतिपादन किए थे। आगे इस पर बिने और बिने साइमन जो है उन्होंने भी इस पर काम किया है, लेकिन सबसे पहले प्रतिपादन अगर बात करें तो स्टर्न ने किया है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 7 पे चलते दोस्तों, क्या कहा गया यहाँ पे देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 7 में पूछा गया है जिन व्यक्तियों में बुद्धि लब्धि 90 से 110 के बीच होती है उन्हें क्या कहते हैं? तो उन्हें क्या कहते हैं? सामान्य, जनरल कहते हैं, ठीक है। जिनका 90 से 110 के बीच होता है उन्हें क्या कहते हैं? सामान्य कहते हैं, ठीक है। इस पर भी एक सेपरेट वीडियो मैं बना दूंगा ताकि आप लोगों को पता चल जाएगा किस कितना से कितना स्तर के बीच के बच्चों को जो है मूड कहा जाता है, जड़ कहा जाता है, और कितना से कितना स्तर के बीच के बच्चों को प्रतिभाशाली कहा जाता है, ठीक है। आप लोग नीचे कमेंट कर बताइएगा कि आप लोग को सेपरेट वीडियो चाहिए तो, ठीक है। चलिए उसके बाद क्वेश्चन नंबर एट पे देख सकते हैं दोस्तों क्या पूछा गया, गार्डनर के बुद्धि के कितने प्रकार को प्रस्तावित किए हैं। तो गार्डनर जो है बुद्धि के कितने प्रकार को प्रस्तावित किए दोस्तों, आठ प्र, आठ प्रकार को प्रस्तावित किए। ये क्वेश्चन दोस्तों प्रीवियस ईयर में भी पूछे गए हुए क्वेश्चंस में से है, तो आप लोग इसका अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन पे देख सकते हैं दोस्तों क्या पूछा गया है, संवेगात्मक बुद्धि पद का प्रतिपादन किसने किया। तो संवेगात्मक जो है बुद्धि का प्रतिपादन किसने किया दोस्तों, यहाँ पे आंसर हो जाएगा आपका गल्टन ने किया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते दोस्तों क्या पूछा गया, बीने साइमन बुद्धि परीक्षण के में कितने पद है। तो इसका जो आंसर होगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर टेन का ऑप्शन जो होगा आपका थ्री यहाँ पे करेक्ट होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इलेवन पे दोस्तों देख सकते हैं क्या पूछा गया है, स्पेयरमैन के बुद्धि सिद्धांत का नाम क्या है। तो यहाँ पे दोस्तों ऑप्शन जो है फोर करेक्ट हो जाएगा आपका, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे चलते दोस्तों क्या पूछा गया है, किसने बुद्धि को सार्वभौमिक भौम क्षमता कहा है। तो किसने बुद्धि को सार्वभौम क्षमता कहा है दोस्तों, यहाँ पे ऑप्शन वन जो होगा वेस्लर ने जो है सार्वभौम क्षमता कहा है यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते दोस्तों क्या पूछा गया है, टीएटी का व्यक्तित्व मापन किस प्रकार किया जाता है। तो टीएटी का जो है व्यक्तित्व का मापन किससे किया जाता है दोस्तों, आत्मविवरण आविष्कारिका से किया जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन जो होगा टू यहाँ पे आपका करेक्ट हो जाएगा। उस अब दोस्तों हम लोग देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन में क्या पूछा गया है, टीएटी व्यक्तित्व मापन किस प्रकार का प्रशिक्षण है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थर्टीन का जो होगा आपका ऑप्शन टू जो होगा ये करेक्ट हो जाएगा, आत्मविवरण आविष्कारिका, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे देख सकते हो दोस्तों क्या पूछा गया है, कैटेल के कैटल ने सील गुणों के मापन के लिए निम्न में से कौन सा प्रश्नावली का निर्माण किया था, ठीक है। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, 14 का जो है करेक्ट आंसर होगा आपका वन, ठीक है। 16 पीएफ प्रश्नावली का जो है उन्होंने निर्माण किया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये जो है दोस्तों आपको समझने वाला टॉपिक है और इसके अंदर से भी क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, तो इसके लिए मैं अलग से सेपरेट आप लोग के लिए वीडियो बना दूंगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 15 में देख सकते हैं दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा गया, गुस्सेल व्यक्ति व्यक्तित्व में प्रधानता पाई जाती है। तो क्या प्रधानता पाई जाती है दोस्तों, पीले पीत का प्रधानता पाया जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में क्या पूछा गया है, निम्न में से कौन आनंद सिद्धांत से निर्देशित होता है। तो निम्न में से कौन आनंद सिद्धांत से निर्देशित होता है दोस्तों, इंद, ठीक है। ये भी जो है आपको पढ़ना पड़ेगा दोस्तों, इंद, इंद, अहम और परहम, ये तीनों से ही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो जरूरी नहीं कि ये जो क्वेश्चन दिया गया है यही आपका आनंद वाला जो दिया गया उससे रिलेटेड ही पूछे। इंद, अहम, परहम, इन तीनों से ही क्वेश्चन पूछा जाता है। तो मैं इस पर भी एक वीडियो आप लोग के लिए बना दूंगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्या पूछा गया है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पे। सेवनटीन पे पूछा गया निम्नलिखित में से कौन युंग के व्यक्तित्व के प्रकार के अंतर्गत समझा जाता है। तो क्वेश्चन नंबर जो सेवनटीन है ये भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। यहाँ पे जो है आपका व्यक्तित्व के प्रकार में जो युंग है उन्होंने दो तरीका का बताया था, एक अंतर्मुखी यानी जिसे हम कहते हैं इंट्रोवर्ट, और दूसरा होता है दोस्तों बहिर्मुखी, जिसे हम कहते हैं एक्सट्रोवर्ट। तो यहाँ पे अंतर्मुखी दिया है तो ये करेक्ट हो जाएगा। अगर आप लोग का एग्जाम में क्वेश्चन चेंज करके दिया जाता है बहिर्मुखी तो वो भी करेक्ट होता। अगर दोनों ही ऑप्शन दिया जाए अंतर्मुखी और बहिर्मुखी, इंट्रोवर्ट और एक्सट्रोवर्ट, तो दोनों ही आपका करेक्ट होता दोस्तों, ठीक है, याद रखना है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 18 पे चलते दोस्तों, क्या करेक्ट होगा यहाँ पे, निम्नांकित में से कौन युंग के व्यक्तित्व के अंतर्गत नहीं समझा जाता है, ठीक है। तो मैंने बताया कि युंग ने जो है बहिर्मुखी, अंतर्मुखी और उभयमुखी, ये तीनों के बारे में बताया, ठीक है। अंतर्मुखी जो होता है वैसे व्यक्तित्व व्यक्तित्व होते हैं जो अपने आप में रहते हैं और अपने आप में चिंतन मनन में रहते हैं, ठीक है, उन्हें दूसरों से मिलना जुलना पसंद नहीं होता, इस टाइप के व्यक्तित्व को कहते हैं अंतर्मुखी, ठीक है। और बहिर्मुखी किसे कहते हैं, जो जल्दी किसी से फ्रेंडशिप हो जाता है, ठीक है, दूसरों के बीच जल्दी जल्दी अपने बातों को रख सकते हैं बिना डरे बिना हिचकिचाए हुए, ठीक है, जल्दी इन लोगों का फ्रेंडशिप भी हो जाता है बहिर्मुखी के लोगों का। और जिन व्यक्ति में इन दोनों टाइप का गुण पाया जाता है उसे कहते हैं उभयमुखी कहते हैं, ठीक है। तो इन तीनों के बारे में ही जो है युंग ने बताया था। तो यहाँ पे तीनों ही ऑप्शन करेक्ट है, किसको छोड़ के दोस्तों यहाँ पे नहीं पूछा गया है, तो यहाँ पे एपिड एंडोमर्फी जो है यहाँ पे ये करेक्ट होगा, नहीं पूछा गया इसलिए। अगर पूछा जाता कि है कौन सा, तो बहिर्मुखी, अंतर्मुखी और उभयमुखी ये तीनों ही सही होता, यहाँ पे नहीं पूछा गया दोस्तों, इसलिए आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, एंडोमर्फी जो होगा ये करेक्ट होगा, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 19 पे देख सकते हो दोस्तों क्या पूछा गया है, रोजर्स ने अपने व्यक्तित्व के सिद्धांत में केंद्रीय स्थान दिया है। तो रोजर्स ने अपने व्यक्तित्व के जो सिद्धांत है उसमें किसे स्थान दिया दोस्तों, आत्मा को। किसको स्थान दिया है, आत्मा को, ठीक है। उसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर 20 पे चलते हैं, फ्राइड, इससे रिलेटेड आपको क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे और मैं फ्राइड से रिलेटेड जो है अलग से सेपरेट टॉपिक लाकर आप लोग के लिए और एक वीडियो बना दूंगा। दो तारीख तक के बीच में आपको वीडियो मिल जाएगा, आप लोग का प्यार और सपोर्ट इस वीडियो में रहा तो फिर ठीक है। देखते हैं आगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में पूछा गया फ्राइड व्यक्तित्व के मौलिक इकाई मानते हैं, किसे मानते हैं दोस्तों, फ्राइड जो है व्यक्तित्व का जो है मौलिक इकाई किसे मानते हैं, तो यहाँ पे आ जाएगा वो मानते हैं मूल प्रवृत्तियां को, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 21 में क्या पूछा गया दोस्तों, एक फ्राइड और एक ये मेस्लो, दोनों जो है मेस्लो और फ्राइड, इन दोनों से क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे, डेफिनेटली देखने को मिलेंगे दोस्तों, ठीक है। और दोनों जो है चैप्टर वाइज जो हम लोग पढ़ेंगे उसमें अच्छे से इसके बारे में और अच्छे से जानेंगे। अभी जान लेते हैं किस टाइप के क्वेश्चन आपको समझ में आ जाएगा, क्या क्या पढ़ना है। तो मेस्लो के आवश्यकता पदानुक्रम सिद्धांत में आत्मसम्मान का स्थान नीचे से किस स्तर पर आता है, तो दोस्तों इसका 21 का करेक्ट आंसर क्या होगा, 21 का जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री जो होगा आपका करेक्ट होगा। चौथा, व्यक्तित्व सिद्धांत के विशेषक उपागम का अग्रणी है, तो कौन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 22 के हिसाब से आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू में फिर से सुनिए क्या पूछा गया, व्यक्तित्व सिद्धांत के विशेषक उपागम का अग्रणी है, ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों अल्पोर्ट जो होगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर हम लोग चलते हैं दोस्तों आगे, यहाँ पे देख सकते हैं पूछा क्या गया है, अल्पोर्ट के अनुसार व्यक्तित्व की संरचना की मूल इकाई क्या है? तो यहाँ पे जो आपका क्वेश्चन नंबर 23 है उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा व्यक्तित्व का शीलगुण, ठीक है। उसके बाद दोस्तों चलते हैं क्वेश्चन नंबर 24 में क्या पूछा गया, यहाँ पे देख सकते हैं व्यक्तित्व का मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत किसने दिया। तो यहाँ दोस्तों पूछा गया है और ये क्वेश्चन आपको डेफिनेटली एग्जाम में देखने को मिलेगा और कई बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। तो व्यक्तित्व का मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत किसे कहा गया है, तो कि, किसने कहा दिया है ये पूछा गया है, तो ये जो है फ्राइड ने दिया है। जब भी मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत का बात करेगा, मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत का बात करेगा व्यक्तित्व का, तो याद रखना है क्या आंसर होगा आपका, फ्राइड आंसर होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 25 पे व्यक्तित्व का जो है, उसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर 25 पे क्या पूछा गया, निम्नलिखित में से प्रेक्षेपण विधि कौन है? तो प्रक्षेपण विधि कौन है दोस्तों, स्याही धब्बा प्रक्षेपण विधि के अंतर्गत आता है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं फ्राइड के अनुसार मन का सबसे बड़ा भाग कौन सा होता है? तो फ्राइड के अनुसार जो है मन का सबसे बड़ा भाग होता है अचेतन, ठीक है। उसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर 27 में देख सकते हैं, अभी मैंने बताया इसके बारे में, व्यक्तित्व के शील गुण का सिद्धांत किसने दिया? तो व्यक्तित्व के शील गुण का सिद्धांत जब भी पूछेगा तो क्या बताना है आपको, अल्पोर्ट ने दिया। मैंने इससे पहले भी और एक क्वेश्चन में इसके बारे में आप लोग को बताया, क्वेश्चन घुमा के दे सकता है, आप लोग को कंफ्यूज नहीं होना है। अब दोस्तों हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में क्या पूछा गया है, सामान्य अनुकूलन संलक्षण या जीएस के संप्रदाय किसने प्रस्तुत किया है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन टू जो होगा हैंस सेली जो होगा यहाँ पे दोस्तों करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 29 का आंसर क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे पूछा क्या गया, ब्रह्म अधिवेशक जो है के प्रति प्रतिक्रिया को कहा जाता है, क्या कहा जाता है दोस्तों? क्वेश्चन नंबर 29 का आंसर क्या होना चाहिए, ऑप्शन वन जो होगा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, अनुकूलन। उसके बाद दोस्तों प्रतिबल के प्रमुख कितने प्रकार है, क्वेश्चन नंबर 30 में पूछा गया, तो प्रतिबल के प्रमुख कितने प्रकार है दोस्तों, ऑप्शन टू जो होगा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर 31 में पूछा गया है इनमें से कौन प्रतिबल का स्रोत है, तो क्वेश्चन नंबर 31 में पूछा गया प्रतिबल का स्रोत, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा दोस्तों कुंठा जो होगा यहाँ पे करेक्ट होगा। इसके बाद दोस्तों हम लोग देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर 32 में क्या पूछा गया, सर्वप्रथम किसने अचेतन मन को मानसिक रोगों का कारण माना, ठीक है, तो अचेतन मन को पूछा गया है किसने मानसिक रोग का कारण माना है, तो मैंने इसके बारे में ही पहले बताया क्या होगा दोस्तों इसका करेक्ट आंसर, फ्राइड ने, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 33 में क्या पूछा गया दोस्तों, असामान्य व्यवहार और सामान्य व्यवहार में किस प्रकार का अंतर है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों, यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन टू जो होगा मात्रा में। आधुनिक चिकित्सा शास्त्र का जनक माना जाता है, तो किसे माना जाता है आधुनिक चिकित्सा शास्त्र का जनक दोस्तों, आपको याद रखना है, ये क्वेश्चन भी आपका पूछा जाएगा, हिप्पोक्रेटस जो होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर 35 जो आज के इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, पूछा क्या गया है, मनोज्ञात्मक चिकित्सा का प्रतिपादन किसने किया है, तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या होगा आप लोग नीचे कमेंट करके बताइएगा, मैं जिनका करेक्ट होगा मैं उसका कमेंट को जो है पिन कर दूंगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो का यहीं तक क्वेश्चन था, जिसमें आप सभी को कुल 35 क्वेश्चंस कराए गए हैं, जिसमें से लास्ट क्वेश्चन आप सबके लिए था। आप लोग नीचे कमेंट करके बताइएगा, अगर कहीं दिक्कत होती है तो मैं इसका आंसर आप लोग को बता दूंगा, ठीक है। अब दोस्तों बात करते हैं कि अगर आपको इस चैनल में और भी वीडियोस चाहिए होगा इस सब्जेक्ट से रिलेटेड तो नीचे कमेंट करके बताइएगा।
तो दोस्तों आशा करते हैं आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अभी तक के लिए यहाँ तक हम लोग वीडियो को रखते हैं। अब हम लोग जो है चैप्टर वाइज वीडियोस लाने वाले हैं, जिसमें आपको हर एक क्वेश्चंस करवाए जाएंगे, चाहे वो सब्जेक्टिव हो ऑब्जेक्टिव हो। आप लोग नीचे कमेंट करके बताइएगा कि आप लोग को चाहिए या नहीं चाहिए, और अगर आप लोग किस सब्जेक्ट के वीडियोस चाहते हैं आप लोग नीचे प्लीज कमेंट करके बताइएगा। वीडियो अगर थोड़ी भी हेल्पफुल लगी है तो लाइक कमेंट और शेयर करके अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। दोस्तों आशा करते हैं दोस्तों आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो बिल्कुल लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूले। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।